हेलो दोस्तों, आपका हमारे अपने YouTube channel science coaching centre में फिर से बहुत बहुत स्वागत है। आज हम आप लोगों के लिए जो टॉपिक लेकर के आए हैं वो बिहार बोर्ड क्लास ट्वेल्थ का Hindi का पोयम है, यानी कविता है, जिसका नाम है प्यारे नन्हे बेटे को। यह जो कविता है वो विनोद कुमार शुक्ल के द्वारा रचित है। तो चूँकि विद्यार्थियों आप लोगों को पता होगा कि सरकार के द्वारा लॉकडाउन लगा दिए जाने के कारण बहुत से विद्यार्थी जो है अपनी पढ़ाई से वंचित रह रह चुके हैं, है ना। लेकिन उनका एग्ज़ाम का डेट जो है वो निकल चुका है, तो एग्ज़ाम में वो अच्छे मार्क्स से पास कर जाएं, इसलिए हमने अभी फ़िलहाल में क्लास ट्वेल्थ का Hindi का जो पोयम है उसको बताने का प्रयास किया है। चूँकि कविता जो होता है Hindi का वो इतना आसान नहीं होता है जितना हम लोग समझते हैं। कहानी को कोई भी पढ़ ले सकता है, उसके अर्थ को समझ सकता है, लेकिन मेन टिपिकल क्या होता है तो कविता को पढ़ना, क्योंकि कवि का जो लेखनी होता है उसको समझ पाना बहुत टफ होता है। क्योंकि कहा भी जाता है दोस्तों कि जहाँ न पहुँचे रवि वहाँ पहुँच जाए कवि, है ना। तो आज आपको ऐसे हमारा जो यह चैनल है science coaching centre, इसमें कंपटीशन से related class twelfth, class tenth और भी बहुत सारे प्रतियोगी परीक्षाओं में पूछे जाने योग्य जितने सारे क्वेश्चन होते हैं उसका सॉल्यूशन इस चैनल पर दिया जा रहा है। तो आशा करते हैं कि आप जो है इस वीडियो को पूरा देखेंगे और अपना बुक निकाल करके जो है सबसे पहले जब हम पढ़ाते हैं तो उसको सब लोग पहले पढ़ लीजिए, उसके बाद हम क्वेश्चन आंसर भी कुछ जो इम्पोर्टेंट रहेगा वो हम आप लोगों को करवा देंगे, है ना। तो बढ़ते हैं, सबसे पहले बढ़ने के पहले एक बार फिर से कह देते हैं कि यदि आप हमारे वीडियो को पहली बार देख रहे हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, ताकि जब भी हम वीडियो बनाएं तो नोटिफिकेशन सबसे पहले आपके पास पहुंच जाए, है ना। और यदि आप पुराने हो तो आप अपने मित्रों, आप अपने रिलेटिव के बीच में इस वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें ताकि उन्हें भी इसका लाभ मिल सके। तो बच्चों चलते हैं इस चैप्टर के चैप्टर के बारे में, है ना, कि भाई क्या है चैप्टर में पढ़ना। तो चैप्टर की ओर बढ़ते हैं। तो देखिए बच्चों क्या कह रहे हैं कवि कि प्यारी बिटिया से पूछूंगा, यानी कवि कह रहे हैं कि मैं अपनी प्यारी बिटिया से पूछूंगा कि बतलाओ आसपास लोहा कहाँ कहाँ है, है ना, कहाँ कहाँ है लोहा। यानी कवि की छोटी सी बिटिया है, है ना, और कवि कहते हैं कि मैं उससे पूछूंगा, मैं उससे बात करूंगा कि तुम बताओ कि तुम अपने आसपास में लोहा को किस किस चीज़ में देखते हो। तो देखिए वो क्या बताएगी, चिमटा, करकुल, है ना। चिमटा कहने का मतलब हो गया होटल में जिससे रोटी सेकते हैं ना, सेकते हैं, है ना, आग पर रख करके, वो चिमटा, टंग्स जिसको अंग्रेजी में कहते हैं, TONGS, तो वो बताएगी कि भाई चिमटा हो गया। करकुल, करकुल का मतलब हो गया कलछुल, डब्बू और जो होता है, है ना। देखिए फिर सिगड़ी, सिगड़ी कहे का मतलब क्या हो गया कि दरवाजे का जो सिकड़ी होता है, है ना। समसी दरवाजे की सांकल कब्जे कील दरवाजे में धंसा हुआ, है ना। कांटी उटी देखते हैं आप लोग, कांटी पेंच मारा हुआ रहता है दरवाजे में, तो वो ही कवि कह रहे हैं कि ये सब मेरी बेटी निश्चित रूप से बता देगी कि कहाँ कहाँ लोहा है। वह बोलेगी झटपट, यानी कवि को यह कॉन्फिडेंस है कि यदि मैं अपनी बिटिया से लोहा के बारे में पूछूंगा कि बताओ लोहा कहाँ कहाँ है, तो वह निश्चित रूप से ये सब चीज़ों में बता देगी कि ये सब चीज़ों में लोहा है। अब देखिए आगे पढ़िए। इसी तरह घर भर मिलकर धीरे धीरे सोच सोच कर एक साथ ढूंढेंगे कहाँ कहाँ लोहा है। कवि कहते हैं कि सबसे पहले तो मैं अपनी बिटिया से पूछूंगा और बिटिया से पूछने के बाद हम सभी परिवार के जितने सारे मेंबर हैं, जितने सारे सदस्य हैं, वो एक साथ बैठ करके ढूंढेंगे, बताएंगे एक दूसरे को कि भाई कहाँ कहाँ और भी कहाँ कहाँ लोहा है, है ना। सब लोग एकजुट हो करके, है ना, पता करेंगे कि लोहा और भी कहाँ कहाँ है। आगे बढ़िए। हर वो औरत दबी सताई, यानी प्रत्येक औरत जो दबी सताई, दबी सताई कहे का मतलब कि किसी के जुल्म का शिकार है, है ना। तो हर वो औरत जो दबी सताई बोझ उठाने वाली है, बोझ उठाने वाली है, है ना, लोहा है। बोझ उठाने वाली कहने का मतलब हो गया कि किसी का काम करने वाली है, वह क्या है? तो लोहा है। लोहा कहने का मतलब हो गया कि लोहा जो है शक्ति और ऊर्जा का प्रतीक है। लोहा क्या है? तो शक्ति और ऊर्जा का प्रतीक है। जल्दी जल्दी मेरे कंधे से ऊंचा हो लड़का, यानी कवि का एक लड़का भी है, है ना।
लड़की का हो दूल्हा प्यारा, है ना। कभी कहते हैं कि छोटा जो मेरा लड़का है वह धीरे धीरे बढ़ते बढ़ते बड़ा हो जाएगा तो वह किसी लड़की का दूल्हा बनेगा। इसका मतलब हो गया कि दूल्हा बनेगा, कहे का मतलब हो गया कि प्रत्येक व्यक्ति जो है विवाह के या, यानी कि परिणय सूत्र में एक न एक बार जरूर बंधते हैं। तो उसी के बारे में कवि बता रहे हैं कि जब वो बड़ा होगा तो शायद हो सकता है कि जिस डोली में, जिस कार में वह विवाह करने के लिए जाएगा उसमें भी लोहा निश्चित रूप से रहेगा। तो बच्चों यही तीन जो पैराग्राफ है इस चैप्टर में आप लोगों को पढ़ना था। अब जो मेन मेन क्वेश्चन है मैं उसको सोल्व करा देता हूँ, इतना आप लोग कंप्लीट रखोगे किसी प्रकार का कोई दिक्कत नहीं होगा। तो लिखेंगे क्वेश्चन नंबर वन में कि बिटिया से क्या सवाल किया गया है, बिटिया से क्या सवाल किया गया है, बिटिया से क्या सवाल किया गया है, क्वेश्चन मार्क। लिखिए आंसर में, कवि द्वारा बिटिया से, कवि द्वारा बिटिया से यह सवाल किया गया है कि, कवि द्वारा बिटिया से यह सवाल किया गया है कि कहाँ कहाँ लोहा है। कवि द्वारा बिटिया से यह सवाल किया गया है कि, की के बाद जरा सा डैश दे दे, कहाँ कहाँ लोहा है, क्वेश्चन मार्क। बस हो गया, यही तो सवाल किए हैं अपना बेटी से। क्वेश्चन नंबर अगला, ये अति इंपॉर्टेंट है, लिखिए, बिटिया कहाँ कहाँ लोहा पहचान पाती है, बिटिया कहाँ कहाँ लोहा पहचान पाती है, बिटिया कहाँ कहाँ लोहा पहचान पाती है। आंसर में लिखेंगे बिटिया चिमटा, बिटिया चिमटा कौमा देंगे, कलछुल, कलछुल कौमा दो, कड़ाही, कड़ाही, सरसी, दरवाजे की सिकड़ी होता है सिकड़ी, दरवाजे की सिकड़ी, कब्जा, पेंच, पेंच तथा सिटकिरी, तथा सिटकिरी इत्यादि में लोहा पहचान पाती है, इत्यादि में लोहा पहचान पाती है। पूर्ण विराम देंगे, लिखिए, इसके अतिरिक्त सेफ्टी पिन, इसके अतिरिक्त सेफ्टी पिन कौमा देंगे, साइकिल, साइकिल तथा अलगनी के तौर में भी, अलगनी के तौर में भी यानी टंगना जो बोलते हैं, अलगनी के तौर में भी वह लोहा पहचान पाती है, अलगनी के तार में भी वह लोहा पहचान पाती है। हो गया। क्वेश्चन नंबर नेक्स्ट लिखेंगे, लोहा क्या है? लोहा क्या है? क्वेश्चन मार्क उसी में लिखेंगे। इसकी खोज क्यों की जा रही है? लोहा क्या है, इसकी खोज क्यों की जा रही है? चलिए लिखेंगे आंसर में, मेहनत करने वाला प्रत्येक व्यक्ति लोहा है। मेहनत करने वाला प्रत्येक व्यक्ति लोहा है। पूर्ण विराम देंगे, लिखिए, बोझ उठाने वाली, बोझ उठाने वाली, फिर कॉमा देंगे, अथक परिश्रम करने वाली, अथक परिश्रम करने वाली, दबी और सताई, दबी और सताई, प्रत्येक महिला या प्रत्येक औरत, प्रत्येक औरत लोहा है, प्रत्येक औरत लोहा है। पूर्ण विराम देंगे, लिखिए, लोहा शक्ति और ऊर्जा का प्रतीक है। लोहा शक्ति और ऊर्जा का प्रतीक है। पैराग्राफ चेंज करेंगे। देखिए अब क्वेश्चन था कि इस, इसकी खोज क्यों की जा रही है, तो आप खुद सोचिए कि वर्तमान समय में जितना भी फैक्ट्री है तो उसमें जो मशीन लगा हुआ है, एक में भी ऐसा है कि हाँ बिना लोहा के है। जितना मोटर गाड़ी है, आप साइकिलें देखिए, मोटरसाइकिलें देखिए नीचे ही से है ना, बिना लोहा के ऐसा तो नहीं है कि उसमें लोहा नहीं है। तो देखिए उसकी उपयोगिता के कारण लोहा के और खोज किया जा रहा है। तो पैराग्राफ चेंज करिए, लिखिए, लोहा की उपयोगिता के कारण, लोहा की उपयोगिता के कारण उसकी खोज की जा रही है, उसकी खोज की जा रही है। बस हो गया। अब लिखेंगे लास्ट है, अर्थ स्पष्ट करें। लिखिए, अर्थ स्पष्ट करें, अर्थ स्पष्ट करें। लिखिए कि हर वो आदमी, कि हर वो आदमी, कि हर वो आदमी, फिर निचला लाइन में लिखिए, जो मेहनत कस, जो मेहनत कस, फिर निचला लाइन में लिखिए, लोहा है, लोहा है। फिर निचला लाइन में लिखो, हर वो औरत, हर वो औरत। फिर निचला लाइन में दबी सताई, दबी सताई। फिर निचला लाइन में लिखिए, बोझ उठाने वाली लोहा, बोझ उठाने वाली लोहा। तो देखो बच्चों, इस क्वेश्चन का जो आंसर है, समझिए कि ऊपर में हम आप लोगों को लिखवा दिए हैं, वही तो लिखना है कि दबी सताई हुई प्रत्येक औरत जो है जुल्म को सहने वाली है, बोझ को उठाने वाली है, वही क्या है, लोहा है। तो अर्थ स्पष्ट करे या फिर व्याख्या करे अगर रहे तो लिख देंगे कि कौन कविता से लिया गया है, तो बहुत ज़्यादा अच्छा रहेगा, है ना। तो पहले ऐसे लिख दीजिए कि प्रस्तुत पंक्तियाँ हमारी Hindi पाठ्य पुस्तक के, प्रस्तुत पंक्तियाँ हमारी Hindi पाठ्य पुस्तक के विनोद कुमार शुक्ल द्वारा, विनोद कुमार शुक्ल द्वारा रचित कविता, विनोद कुमार शुक्ल द्वारा रचित कविता प्यारे नन्हे बेटे को, प्यारे नन्हे बेटे को से ली गई है, से ली गई है। और एक बात और याद रखेंगे कि कविता के नाम और कवि का नाम जो है इन्वर्टेड कोमा में लिखेंगे ताकि एग्जामिनर को भी मार्किंग करने में अच्छा हो, तो इन्वर्टेड कोमा में लिखेंगे उसको। पैराग्राफ चेंज लिखिए, प्रस्तुत पंक्तियों में कवि कहते हैं कि, प्रस्तुत पंक्तियों में कवि कहते हैं कि प्रत्येक व्यक्ति, प्रत्येक व्यक्ति जो मेहनत करने वाला है, जो मेहनत करने वाला है वह लोहा है, वह लोहा है। पूर्ण विराम देंगे। लिखिए, प्रत्येक औरत जो दबी, जो दबी कौमा देंगे, सताई हुई, सताई हुई है, कौमा देंगे, बोझ उठाने वाली है, बोझ उठाने वाली है वह लोहा है, बोझ उठाने वाली है वह लोहा है। उसी में लिखेंगे, कवि के कहने का तात्पर्य यह है कि, कवि के कहने का तात्पर्य यह है कि, कवि के कहने का तात्पर्य यह है कि कठोर परिश्रम जिसके जीवन का, कठोर परिश्रम जिसके जीवन का लक्ष्य होता है, कठोर परिश्रम जिसके जीवन का लक्ष्य होता है वह लोहे के समान, कठोर परिश्रम जिसके जीवन का लक्ष्य होता है वह लोहे के समान शक्तिशाली, वह लोहे के समान शक्तिशाली तथा ऊर्जावान होता है। वह लोहे के समान शक्तिशाली तथा ऊर्जावान होता है। बस यही आप लोगों को लिखना था। तो आशा करते हैं कि आप लोगों को यह वीडियो जो है काफ़ी पसंद आया होगा। आप लाइक कीजिए, सब्सक्राइब कीजिए और अपने मित्रों के बीच में शेयर करें। और ये जो तीन चार क्वेश्चन बताएँ इसको आप लोग कंप्लीट रखें, है ना। आपका परीक्षा बिल्कुल अच्छा जाएगा, आप अच्छे मार्क्स से पास हो जाओगे, यही हमारी शुभकामना है। आपका भविष्य उज्जवल हो, आप देश के भविष्य हो, आप देश के कर्णधार हो, पढ़ लिख कर महान बने, यही हमारी शुभकामना है। वीडियो देखने के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद।